तो दोस्तों जेएसएससी ने कल एक न्यूज़ जारी किया या नोटिस जारी किया जिसमें उन्होंने आपका एज और फीस से रिलेटेड कुछ बातें बोली हैं। अब देखिए कुछ लोगों का यहाँ पे जो है फॉर्म फी नहीं देना पड़ेगा। किनको नहीं देना पड़ेगा? तो जो लोग 2018 में फॉर्म भर चुके थे या फिर 2022 में, किसी में एक में या फिर दोनों में अगर आप फॉर्म भर चुके हैं किसी में भी, तो आपको जो है यहाँ पे फ़ी नहीं लगने वाला है, क्योंकि आपने पहले फ़ी दे चुका है। ठीक है, ये चीज़ इन्होंने बुलाया है कि एक सौ रुपया जो फ़ी लगेगा वो इनकी फ़ीस नहीं ली जाएगी, क्योंकि ये पहले ही फॉर्म को भर के पैसा दे दिए हैं। 2018 में भी कैंसिल हो गया था, 2022 में भी कैंसिल हो गया था। ठीक है, अब जो 2023 में पहली बार फॉर्म भर रहे हैं फर्स्ट टाइम, तो उनको पैसा लगेगा। ठीक है, और बाद बाकी उनको नहीं लगेगा जो कि 2018 में या फिर 22 में किसी भी एक टाइम में या फिर दोनों टाइम में फॉर्म को भर चुके हैं। ठीक है, अब देखते हैं अब की जो उम्र की काउंटिंग हो जाएगी। उम्र में बोला गया है कि उत्पाद सिपाही में न्यूनतम उम्र की गणना 1 अगस्त 2023 तक आप कम से कम 18 साल के हो जाने चाहिए। ठीक है, 1 अगस्त 2023 तक आपको कम से कम 18 साल का हो जाना चाहिए और अधिकतम 1 अगस्त 2019 तक आप कम से कम मैक्सिमम 25 साल के होने चाहिए। ठीक है, मतलब कि अगर 1 अगस्त 2019 में आपका 25 साल हो रहा था तब भी आप फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। मतलब कि अभी हम बात करें तो 19, 20, 21, 22, 23, ठीक है, यानी कि 4 साल अभी आपका यदि 29 साल हो रहा है तब भी आप अप्लाई कर पाएंगे, क्योंकि अभी का उम्र की गणना आपकी नहीं की जा रही है। आपकी उम्र अधिकतम कब से की जा रही है? अगर आप 1 अगस्त 2019 में 25 साल के हो रहे थे, ठीक है, अभी आप जितने हो रहे हैं 27 या 28 हो रहे होंगे अब, ठीक है, तो वो भी अप्लाई कर पाएंगे। 27, 28, 29 साल हो रहा है वो भी अप्लाई कर पाएंगे अभी, क्योंकि उस टाइम पे अगर आपका 1 अगस्त 2019 में या फिर उससे पहले, ठीक है, अगर आपका 2 अगस्त हो रहा है तब तो नहीं कर पाएंगे। 1 अगस्त तक अगर आपका हो रहा है 25 साल तब आप फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। ठीक है, उसमें भी एस टी एस सी को आपको छूट दिया गया है और ओबीसी को भी छूट दिया गया है। साथ ही यहाँ पे बोला गया है कि अधिकतम उम्र सीमा की गणना हेतु सिर्फ विज्ञापन संख्या 4/18 में सम्मिलित अभ्यर्थियों के लिए है। ये जो है आपका, और जो 18 में फॉर्म भरे थे उनके लिए है कि 1 अगस्त 2018 से अधिकतम उम्र की गणना की जाएगी, जो कि आप 18 में फॉर्म भरे थे। ठीक है, 22 में जो फॉर्म को भरे हैं या फिर बाद में भरने वाले हैं उनकी उम्र की गणना इस आधार पे होगी, और जो 18 में फॉर्म को भरे थे उनकी उम्र की गणना इस आधार पे होगी। 2018 में 25 साल होना चाहिए। ठीक है, तो इस तरह से जो है आपकी उम्र यहाँ पे बढ़ा दी गई है, वह भर सकेंगे। और जैसे ही आज आपका फॉर्म भराना शुरू होगा मैं आपको भर के दिखा दूंगा कि कैसे फॉर्म को भरिएगा अपने मोबाइल या लैपटॉप से। तो बस आज की यही न्यूज़ है, और जब भी आपका झारखंड में गवर्नमेंट या प्राइवेट जॉब आती है हम आपको तुरंत अलर्ट कर देते हैं। तो आप हमारे साथ जुड़े रहिए, इसी तरह से अपडेट हम आपको देते रहेंगे। ठीक है, बाकी PDF का लिंक वीडियो का डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से इसको डाउनलोड भी आप कर पाएंगे। Thank you for watching this video, bye bye and take care. Johar Jharkhand.